हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग flange making करना सीखेंगे। flange किस तरह से बनाया जाता है, किस तरीके से कोर लेंथ निकाला जाता है, PCD किस तरह से निकाला जाता है, सारा इसी वीडियो में जानेंगे दोस्तों। इससे पहले भी मैंने वीडियो अपलोड किया है flange making का, बट उस पर बहुत सारा कन्फ्यूजन आप लोगों को हो रहा है कि सर आपने पूरा होल का मार्किंग करके नहीं दिखाया, कमेंट आता है। फिर बहुत सारा कमेंट आ रहा है कि सर फॉर्मूला समझ में नहीं आया। तो इसको हम लोग फिर से दोबारा अच्छी तरीके से समझने का कोशिश करेंगे। और अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे दोस्तों तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट, वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि flange making करने से पहले तीन मेजरमेंट हम लोग को लेना पड़ता है, वो कहाँ से मिलेगा। सबसे पहला मैं फिर से समझा देता हूँ, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है दोस्तों, आप लोगों को कमेंट आता है कि कैसे मैं PCD कैसे मिलेगा, ओडी कैसे मिलेगा, आईडी कैसे मिलेगा। तो कभी भी जब भी आप इंडस्ट्रियल एरिया में जाओगे, दो तरीके से आपको flange making करने का प्रोसेस स्टार्ट होता है। पहला, आपको एक flange दे दिया जाता है, इस तरीके का एक flange दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि सेम डायमेंशन का flange आपको बनाना है, चार होल होने चाहिए, आईडी उतना होना चाहिए, ओडी भी उतना होना चाहिए, PCD भी सेम होना चाहिए। एक flange दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि आपको उस साइज का flange making करना है। दूसरा, दूसरा तरीका है आपको ओडी, आईडी, उसके बाद PCD और होल, कितना होल करना है वो होल बता दिया जाता है, कोर लेंथ नहीं बताया जाता है, उसको आपको खुद से निकाल कर बनाना पड़ता है दोस्तों। उस पर आपको क्या दे दिया जाता है, ओडी दे दिया जाता है, आईडी दे दिया जाता है और PCD दिया, दे दिया जाता है, और कितने होल करने हैं वो भी उस ड्राइंग में बता दिया जाता है। बस यही चाहिए, यही चार चीज आपको चाहिए होता है दोस्तों flange making करने के लिए। तो जो सबसे पहला प्रोसेस है, इस तरीके से flange दे दिया जाएगा। इसको मेजर कैसे करना है वो मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। सबसे पहले आप लोगों को ओडी मेजर कर लेना है। कभी भी मेजर कीजिए हंड्रेड से कीजिए या तो वर्नियर कैलिपर से मेजर कीजिए दोस्तों। वर्नियर कैलिपर से एक्यूरेट मेजरमेंट होता है। मैं सिंपल बताने के लिए आप लोगों को इस मेजरमेंट टेप से मेजरमेंट कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए हम लोग हंड्रेड से मेजर कर रहे हैं तो इसका जो ओडी आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है 97, ठीक है। इसका जो ओडी आ रहा है यहाँ से देखिए और यहाँ तक ये वाला ओडी है, यहाँ से और यहाँ तक आप लोगों को देखना है कितना आ रहा है, 97 आ रहा है। तो इस तरह से आप लोगों को सबसे पहले ओडी को लिख लेना है। इस तरह से आप लोगों को ओडी 97 mm इस तरह से आप लोगों को सबसे पहले लिख लेना है ओडी को। उसके बाद आपको क्या करना है, आईडी लिखना है। आईडी को भी हम लोग मेजर कर लेंगे। आईडी किसको बुलाया था, ये वाला आईडी को भी इस तरीके से हम लोग मेजर कर लेंगे। आईडी इसका आ रहा है दोस्तों 29 आ रहा है, ठीक है। इसका जो आईडी है दोस्तों वो आ रहा है 29। तो इसका आईडी को भी हम लोग मेजर करके लिख लेंगे इस तरह से आईडी।
29। अब निकालना पड़ेगा PCD. यहाँ बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, इसको ध्यान से देखिएगा। PCD किस तरीके से निकाला जाता है दोस्तों, ये जो होल देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक का आपको PCD इसको किसको बोला जाता है, सेंटर टू सेंटर। होल के सेंटर टू सेंटर को PCD बोला जाता है। पिच सर्कल डायमीटर यहाँ पे देखिए लिख दिया है मैंने, तो उसी को PCD बोला जाता है। उसको किस तरह से निकाला जाता है, उसको निकालने के लिए आपको flange का ये वाला एंड, ये जो एंड देख रहे हैं यहाँ से लेकर और इस एंड तक का मेजरमेंट लेना है। यहाँ से लेकर और इस एंड तक का मेजरमेंट लीजिएगा तो होल का सेंटर टू सेंटर का मेजरमेंट आप लोगों को मिल जाएगा। कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से और इस जगह तक आपको मेजर करना पड़ेगा। या तो अगर ये यहाँ से मेजर कर रहे हैं तो यहाँ से और यहाँ तक मेजर करना पड़ेगा। कोई भी एक मेजर कीजिएगा तो आपको सेंटर टू सेंटर पता चल जाएगा। दोस्तों मैं मेजरमेंट करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए मैं यहाँ पे हंड्रेड रखता हूँ, इस जगह पर देखिए ये वाले होल के ऊपर मैं रखा हूँ हंड्रेड को, ठीक है। और इसके यहाँ पे हम लोग मेजर करेंगे तभी हम लोग को एक्यूरेट PCD मिलेगा। इसका PCD हो रहा है 69, एकदम एक्यूरेट मेजर करना है दोस्तों। वर्नियर कैलिपर से मेजर कीजिए, आपको एक्यूरेट मेजरमेंट मिल जाएगा। तो इसका जो PCD हो रहा है वो हो रहा है 69। तो हम लोग PCD को लिख लेते हैं दोस्तों। PCD हो गया 69 mm, ठीक है, सब mm में आएगा। अब इस पे होल कितने किए हैं, चार होल है यहाँ पे, ये आप लोग को याद रखना है कितना होल है, चार होल है। ये हम लोग को इस flange से मेजरमेंट करके मिल गया दोस्तों। यही अगर हम लोग को इंडस्ट्रियल एरिया में एक ड्राइंग दे दिया जाता जिसमें ओडी भी रहता, आईडी भी रहता और PCD का मेजरमेंट भी रहता और आपको बोला जाता है कि उस डायमेंशन का flange रेडी कर दीजिए। ये दो तरीका है, फिर से मैं समझा दे रहा हूँ, दो तरीका है। एक तो आपको flange दे दिया जाएगा, उस डायमेंशन का आपको flange रेडी करना है। दूसरा आपको ड्राइंग दे दिया जाएगा जिसपे ओडी रहेगा, आईडी रहेगा, PCD रहेगा और कितना होल करना है वो लिखा रहेगा। आपको सिंपल सा जाकर flange बना लेना है। बट आपको flange बनाने से पहले कोर लेंथ निकालना सीखना पड़ेगा। कोर लेंथ किसको बोला जाता है, ये होल से ये होल का डिस्टेंस, ये होल से ये होल का डिस्टेंस और ये होल से ये होल का डिस्टेंस, उसको निकालना पड़ता है दोस्तों, और डिवाइडर से मार्किंग करना पड़ता है। यहीं पे फिटर फंस जाते हैं, तो इसको आप लोगों को ध्यान से देखना है। तो हम लोग इसको मेजर कर लिए, ये वाला flange को ओडी भी मेजर कर लिए, आईडी भी मेजर कर लिए, PCD भी मेजर कर लिए और होल चार करना है, इसको भी हम लोग लिख लिए। अब यहाँ पे हम लोग सर्कल बना लेते हैं दोस्तों, सर्कल बना लेते हैं। इस तरह का डिवाइडर आता है, तो डिवाइडर में सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, आईडी को मेजर करेंगे। आईडी कितना है, 29। इस तरह से मेजरमेंट टेप को लेना है और 29 का हाफ कितना है वो आप लोगों को निकालना पड़ेगा दोस्तों। तो 29 का हाफ कितना होगा, 14.5 में यहाँ पे सेट करना है डिवाइडर को। जब भी जितना का आपको सर्कल बनाना है उसका हाफ मेजर करना है, जो भी सर्कल बनाना है। तो हम लोग को 14.5 सेट करना है। यहाँ पे हो जाएगा 15 हो गया और यहाँ पे 14.5, देखिए इस तरीके से आपको मेज़र कर लेना है दोस्तों। 14.5 यहाँ पे आ गया हम लोग को। अब इस तरह से आपको एक सेंटर पंच लगा लेना है। सोचिए ये वाला प्लेट है, प्लेट में आप लोगों को बनाना है तो सबसे पहले प्लेट में जिस जगह पर flange बनाना है वहाँ पे एक सेंटर पंच कर दिया जाता है दोस्तों। और सेंटर पंच करने के बाद इस तरीके से डिवाइडर को रख कर और सर्कल बनाया जाता है। इस तरीके से सर्कल बनाया जाता है। सिंपल सा प्रोसेस है। देखिए ये सर्कल बन गया। ये आईडी हम लोग का निकल गया। ये यहाँ पे सोचिए ये वाला सेंटर पंच है और इसी सेंटर से हम लोग को आउटर का भी मार्किंग करना है। आउटर कितना है, 97। तो हम लोग को 97 का हाफ कर लेना है दोस्तों। 97 का जो हाफ होता है वो होता है 48.5, ठीक है। 48.5 में हम लोग फिर से इसको सेट कर लेते हैं। 48.5 में डिवाइडर को हम लोग फिर से सेट कर लेते हैं 48.5 में। इस तरह से रखना है। यहाँ पे हो जा रहा है 48.5, यहाँ पे देखिए 48.5, एकदम एक्यूरेट लेना है दोस्तों। अगर आपने एक्यूरेट डिवाइडर में मेजर नहीं किया तो उसका जो लेंथ है, ओडी है, वो आउट हो जाएगा, आईडी भी जो है वो आउट हो जाएगा। तो मेजरमेंट एकदम एक्यूरेट लेना है डिवाइडर में और सेंटर में इसको अच्छी तरीके से बैठा लेना है और सर्कल कर लेना है दोस्तों। इस तरीके से आपको सर्कल कर लेना है, इस तरीके से सर्कल कर लेना है। ये वाला हो गया आईडी और ये वाला हो गया ओडी का मार्किंग, क्लियर हो गया। अब हम लोग को PCD, PCD कितना है उसका भी हाफ आप लोगों को निकाल लेना है। PCD यहाँ पे हम लोग को दिख रहा है 69 का जो हाफ है दोस्तों वो हम लोग को निकालना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए PCD, अब PCD निकालना पड़ेगा। PCD कितना है 69, तो 69 का हाफ हम लोग निकाल लेंगे। यहाँ पे हो जाएगा 34.5। अभी हम लोग को डिवाइडर को सेट करना है 34.5 में। फिर से डिवाइडर को हम लोग इस तरीके से 34.5 में सेट कर लेते हैं। PCD एकदम एक्यूरेट मेजर करना है दोस्तों। यहाँ पे देखिए 34.5, ठीक है। हम लोग इस तरह से फिर से इसी सेंटर में रखेंगे, इसको सेंटर में रखना है। और ये जो मार्किंग हो रहा है ये अभी PCD का मार्किंग हो रहा है, इसी में होल बनेगा दोस्तों। ये जो है इसी के ऊपर होल बनेगा, ये वाला, इसके ऊपर हम लोग को होल का मार्किंग करना पड़ेगा। ये वाला आउटर कट जाएगा, ये वाला आईडी कट जाएगा और इसमें हम लोग होल कट करेंगे। यहाँ पे जितना होल करना है, 4 होल कट करना है हम लोग, हम लोगों को अभी। अब इस पे हम लोग क्या करेंगे, कोर लेंथ लिखा लेंगे अभी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। कोर लेंथ निकालने का जो फॉर्मूला है वो क्या है इसको जान लीजिए। बिना कोर लेंथ का आप लोग कहाँ पे होल आएगा उसको नहीं निकाल सकते। तो सबसे पहले दो फॉर्मूले को यूज करना पड़ता है। सबसे पहले 360 डिग्री, ठीक है, 360 डिग्री भागा number of hole, number of hole, ठीक है, ये है पहला फॉर्मूला। 360 डिग्री भागा करना है नंबर ऑफ होल, कितने होल करने हैं। तो हम लोग का ये वाला जो flange बना रहे हैं इसमें 4 होल करने हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसका भागा कर लेंगे तो हम लोग को क्या मिलेगा, डिग्री मिल जाएगा दोस्तों। तो अभी हम लोग 360 डिग्री से भागा करेंगे, कितना होल करना है हम लोग को, 4 होल करना है। तो 360 भागा 1 2 3 4, 4 होल करना है तो भागा 4। तो 360 से हम लोग भागा कर लेते हैं। अभी 4 को कितना आता है आंसर देख लेते हैं। 360 भागा नंबर ऑफ होल कितना है 4, आंसर कितना आ गया 90।
आ गया कितना? 90। क्लियर हो गया। ये क्या है? 90, ये हम लोग को डिग्री मिल गया अभी, साइन डिग्री। अब ये वाला फॉर्मूला से हम लोगों ने निकाल दिया कितना डिग्री आ रहा है, 90 डिग्री। अब नंबर टू ये वाला एक फॉर्मूला है, इसमें क्या है, साइन डिग्री, साइन डिग्री भागा टू गुना PCD, ठीक है, PCD. ये दो फॉर्मूला आपको याद रखना है। इस पे हम लोगों ने क्या है, डिग्री निकाल लिया, साइन डिग्री। अब क्या है, बी में क्या करना है, साइन कितना आ जाएगा, ये वाला डिग्री हम लोगों ने जो पहले निकाला ये 90 भागा टू गुना PCD कितना है, यहाँ पे देखिए PCD दिख रहा है हम लोग को 69। क्लियर हो गया यहाँ तक। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसका साइन 90 का कितना वैल्यू आता है ये आपको निकालना है। देखिए इस तरह से कैलकुलेटर ले लीजिएगा और यहाँ पे देखिए साइन दिख रहा है, यहाँ पे ये वाला साइन क्लिक कीजिएगा, कितना है 90, 90 साइन 90 भागा टू भागा टू, ये वाला आया इसका आंसर कितना आया zero point seven zero seven, three digit ही आपको लिखना है, ठीक है, बाकी नहीं लिखना है। गुना 69, गुना कितना करना है 69। अब इसको भी गुना करके देख लेते हैं हम लोग, zero point seven zero seven गुना सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन, तो आंसर कितना आ गया दोस्तों forty eight point seven eight three, ये इसका आंसर आया। ये क्या है, कोर लेंथ है। ये क्या है दोस्तों, कोर लेंथ है, ठीक है, ये कोर लेंथ है ये वाला जो है। अब इस पे हम लोग को डिवाइडर को सेट करना पड़ेगा और यहाँ पे चार होल का मार्किंग करना पड़ेगा। ये भी मैं लाइव दिखा दे रहा हूँ, आप लोगों का कमेंट आता है कि आप लाइव नहीं दिखाते हैं दोस्तों मार्किंग करके, तो मैं अभी देखिए लाइव यहाँ पे मेजर कर रहा हूँ। अगर गड़बड़ होगा तो यहाँ पे चार दागी चार होल पे आएगा नहीं ये, अगर ये फॉर्मूला गलत होगा तो, ठीक है। तो इसको हम लोग अभी लाइव करके देख लेते हैं कितना करना है, forty eight, forty eight point seven eight three. तो हंड्रेड से हम लोग फिर से मेजर करेंगे, इस तरीके से हंड्रेड में रखना है और फोर्टी एट में लेकर जाना है। फोर्टी एट, फोर्टी नाइन से थोड़ा सा कम है तो फोर्टी नाइन से हल्का सा हम लोग कम रखेंगे दोस्तों इसको। फोर्टी एट हो रहा है, फोर्टी एट से हल्का सा बढ़ा लेते हैं और फोर्टी नाइन से थोड़ा सा आपको कम रखना है इस तरीके से, ठीक है। इसको सेट कर लिया हम लोगों ने forty eight point seven eight three. अब क्या करना है, फिर से ये जो PCD का सर्कल है, ये वाला, ये वाला जो आप लोगों को PCD का सर्कल दिख रहा है ना, ये वाला, इस पे सबसे पहले एक सेंटर पंच लगा लेना है इस तरीके से। सोचिए ये वाला सेंटर पंच हो गया। अब यहाँ पे हम लोग इसके डिवाइडर को रखेंगे इस तरीके से, डिवाइडर को रखेंगे और पहला मार्किंग करेंगे इस तरीके से। ये पहला मार्किंग हो गया। अब यहाँ पे रखेंगे दोस्तों हम लोग इस जगह पे इस तरह से, एकदम एक्यूरेट जगह में रखना है, नहीं तो थोड़ा सा आपको मार्किंग जो है आगे पीछे हो सकता है दोस्तों। इस तरीके से रखिए। अब यहाँ पे एक मार्किंग करेंगे, ठीक है, दो हो गया। अब यहाँ पे हम लोग तीसरा करेंगे, इस जगह पे रखेंगे, एकदम एक्यूरेट जगह पे रखना है और यहाँ पे एक मार्किंग करते हैं दोस्तों और यहाँ से हम लोग इसको मेजर करेंगे। अब ये वाला, ठीक है। देखिए यहाँ पे चार आ गया, एकदम एक्यूरेट जगह में आया, एक दो तीन चार, चार होल का हम लोग को मार्किंग मिल गया दोस्तों। यहाँ पे देखिए इसी जगह पे आया है, एकदम एक्यूरेट है। यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे तो एकदम एक्यूरेट है इस जगह पे। अब यहाँ पे हम लोग को चार होल करना है, एक दो तीन और चार होल। इसको अभी मैं flange को यहाँ पे बैठा कर दिखा देता हूँ दोस्तों कि होल पे आ रहा है कि नहीं। हम लोगों ने इसको रख कर नहीं मार्किंग किया, बट देखिए होल एकदम सेंटर पे है, इसका भी होल सेंटर पे है, इसका भी होल सेंटर पे है और इसका भी होल सेंटर पे है एकदम। इस तरीके से आप लोगों को मार्किंग करना है दोस्तों। आप लोगों को दिख रहा होगा पूरा होल सेंटर पे है इसका। तो इसी प्रोसेस से आप लोगों को flange का मार्किंग करना है। अब ये flange का मार्किंग हो गया। अब क्या करेंगे, ये होल का साइज कितना है ये मेजर कर लेना है आप लोगों को और उस साइज का मार्किंग कर लेना है। यहाँ पे देखिए दिख रहा है ये फिफ्टीन, फिफ्टीन एम एम का ये होल है, ये वाला, ठीक है। तो आपको फिफ्टीन एम एम का यहाँ पे होल को कट कर लेना है, चारों होल को, ये वाला आउटर को कट कर लेना है और ये इनर को कट कर लेना है। flange रेडी हो जाएगा दोस्तों। सिंपल सा फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले को याद रखना है। पहला क्या है, हम लोग को क्या निकालना है, कोड लेंथ निकालना है। कोर लेंथ निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको तीन मेजरमेंट सबसे पहले लेना पड़ेगा, ओडी, आईडी और PCD. ये आपको जानकारी होना चाहिए। PCD एकदम एक्यूरेट लेना है, तभी आपको सही मार्किंग होगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद पहला फॉर्मूला में क्या करना है आपको, नंबर ए, पहला formula six three sixty degree भागा नंबर ऑफ होल, जिसको हम लोगों ने कर लिया। देखिए थ्री सिक्सटी डिग्री भागा नंबर ऑफ होल, चार होल करना था तो भागा कर दिया, नाइन्टी आ गया। ये नाइन्टी क्या मिला हम लोग को, साइन का डिग्री मिला। दूसरा जो फॉर्मूला यहाँ पे देखिए दो फॉर्मूले यूज करना पड़ता है, जो बी है उसमें साइन डिग्री हम लोग को डिग्री डालना पड़ता है, जो कि हम लोगों ने देखिए यहाँ पे जो वैल्यू आया था इसको यहाँ पे पुट कर दिया, भागा टू गुना PCD. जब इसको हम लोगों ने साइन मैंने निकालने का कर दिया, बता दिया आप लोगों को कि किस तरीके से साइन को निकाला जाता है, साइन के वैल्यू को किस तरीके से निकाला जाता है, मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को फिर से। इस तरीके से साइन का वैल्यू कैलकुलेटर निकालिए, उसके बाद आपको साइन इस तरह से साइन लिखा हुआ रहेगा, उसको क्लिक करना है, नाइन्टी, नाइन्टी डाल दीजिएगा, भागा टू करना है, भागा टू। देखिए यहाँ पे वैल्यू निकल गया, वही वैल्यू मैंने लिखा है, थ्री डिजिट तक ही आपको लिखना है, zero point seven zero seven देखिए मैंने लिखा है, गुना PCD कर दिया। जब गुना करेंगे कोर लेंथ आप लोग का निकल जाएगा दोस्तों। flange making करने के लिए सिंपल सा फॉर्मूला है, इसको याद रखना है। और मैंने आपके सामने लाइव मार्किंग करके दिखाया और चारों होल का मार्किंग मैंने करके दिखाया दोस्तों। तो इसी प्रोसेस से, इसी फॉर्मूले से आप आसानी से flange making कर सकते हैं। दूसरा फिर से मैं बता देता हूँ, flange making करने के लिए मेजरमेंट आपको कहाँ से मिलेगा। एक तो इंडस्ट्रियल एरिया में इस तरीके से आपको कोई भी एक साइज का flange दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि इस साइज का flange आप रेडी करो। दूसरा आपको सारा डायमेंशन दे दिया जाएगा, ओडी, आईडी, PCD और कितना होल बनाना है, आपको खुद से इसी फॉर्मूले से मार्किंग करके और flange को कट करके रेडी करना पड़ेगा दोस्तों। तो यही फॉर्मूला था, मैंने सामने मार्किंग करके आपको दिखाया।
वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। और सारा होल इसी फॉर्मूले से होगा, वो भी मैं दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे थ्री होल बनाया है इसी फॉर्मूले से। देखिए फॉर्मूला क्या है, 360 डिग्री भागा नंबर ऑफ होल, बी क्या है साइन डिग्री भागा टू गुना PCD. सिंपल सा, ज्यादा दिमाग एकदम नहीं लगाना है। ये दो फॉर्मूला आपको याद रखना है, कभी भी कंफ्यूजन नहीं होना है। सबसे पहले डिग्री निकाल लेना है इस तरीके से, 360 डिग्री से भागा कर देना है नंबर ऑफ होल को, आपको साइन डिग्री का वैल्यू मिल जाएगा। उसके बाद ये वाले फॉर्मूले में सारे वैल्यू को पुटअप करके कैलकुलेट कर लेना है, जो आंसर आएगा वही कोर लेंथ है दोस्तों। ठीक है, तीन होल आप कर सकते हो, पांच होल किया गया है और इसी फॉर्मूले से ही यहाँ पे छः होल किया गया है दोस्तों। और ये वाला जो देख रहे हैं ना, ये वाला वैल्यू है, इस वैल्यू से आप लोग मार्किंग कर सकते हो होल का, आपको ये वाला जो है कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा। साइन का जो वैल्यू है ना, ये जो वैल्यू हम लोग निकाल रहे हैं, ये वाला वैल्यू आपको कैलकुलेट करके नहीं निकालना पड़ेगा। इसको मैंने इजी कर दिया है। देखिए अगर थ्री होल करना है तो ये वाला वैल्यू डालना है, अगर फोर होल करना है तो ये वाला वैल्यू डालना है, अगर फाइव होल करना है तो ये वाला वैल्यू डालना है। तो इसका एक स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए और जितना भी आपको होल करना है नंबर थ्री से लेकर नंबर टेन तक, आपको सिंपल सा PCD के साथ जो PCD रहेगा उसके साथ आपको ये वाले वैल्यू को गुना कर देना है, जो आंसर आएगा वो कोर लेंथ होगा दोस्तों। ठीक है, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला, तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।